दादी माँ की बहुत ही आसान तीस बेस्ट किचन टिप्स बहुत ही कमाल के हैं, ज़रूर सुने। नंबर एक, रोज़ाना भिगोई हुई मूंग दाल खाने से शरीर की ताकत में वृद्धि होती है। नंबर दो, काले नमक में मौजूद सल्फर, जिंक जैसे न्यूट्रिएंट्स डेड और ड्राई स्किन की प्रॉब्लम दूर करते हैं। इसका पानी पीने से स्किन हेल्दी होगा और ग्लो बढ़ेगा। नंबर तीन, पालक को लोहे की कढ़ाई में बनाकर खाने से खून बहुत तेज़ी से बढ़ता है। नंबर चार, दांतों को मजबूत करना है तो कच्ची गाजर खाओ। नंबर पाँच, हल्दी को दूध या पानी में मिलाकर पीने से हृदय की धमनियों को साफ रखने में मदद मिलती है। नंबर छः, मटर की सब्जी खाने से आंखों की कमजोरी दूर होती है और आंखों की रोशनी भी बढ़ती है। नंबर सात, मिट्टी के बर्तन में खाना पकाने से सौ प्रतिशत पोषक तत्व मिलते हैं। नंबर आठ, पुदीना का पत्ता चेहरे पर रगड़ने से चेहरा नरम और मुलायम हो जाता है। नंबर नौ, हरी मिर्च खाने से भोजन जल्दी और आसानी से पच जाता है। नंबर दस, लहसुन को हल्का सा गर्म करने से उसका छिलका आसानी से उतर जाएगा। नंबर ग्यारह, बाल झड़ने से परेशान हो तो अंकुरित मेथी खाओ। नंबर बारह, चावल को हल्दी लगाकर रखने से कीड़े नहीं लगते हैं। नंबर तेरह, पाचन से जुड़ी समस्याओं में जीरे का पानी सुबह सुबह रामबाण की तरह है। नंबर चौदह, आटा गूंथते समय उसमें थोड़ा सा तेल मिला लेने से आटा नरम और चिकना बनेगा। नंबर पंद्रह, महीने भर एक सेब खाने से आपके चेहरे पर ग्लो बना रहता है। नंबर सोलह, हरी मिर्च को तेल में हल्का सा फ्राई करने से उसका स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। नंबर सत्रह, आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए गाजर का रस सबसे उत्तम माना जाता है। नंबर अठारह, कमर दर्द में पंद्रह दिन बबूल गोंद का हलवा खाने से कमर दर्द और जोड़ों का दर्द खत्म हो जाता है। नंबर उन्नीस, खजूर को रोजाना खाने से हड्डियां और दांत दोनों मजबूत बनते हैं। नंबर बीस, खीर बनाते समय उसमें थोड़ा सा नमक डालने से खीर का स्वाद बढ़ जाएगा। नंबर इक्कीस, बाथरूम में भरी बाल्टी रखने से क्या होता है? अक्सर आपने देखा होगा कि लोग बाथरूम में रखी बाल्टी को खाली नहीं छोड़ते हैं, लेकिन आपको इसके पीछे का कारण पता है? हिंदू धर्म में vastu shastra का विशेष महत्व होता है। vastu shastra के अनुसार बाथरूम में खाली बाल्टी रखने से मना किया गया है। यही कारण है कि बाल्टी में पानी भरकर रखा जाता है। vastu shastra के अनुसार घर की बाथरूम में बाल्टी को भरकर रखने से कई चमत्कारी फायदे मिलते हैं, इसलिए बाल्टी को भरकर रखना चाहिए। vastu shastra के अनुसार अगर कोई व्यक्ति बाथरूम में भरी बाल्टी को रखता है तो आर्थिक स्थिति मजबूत होती है। ऐसा करने से धन बढ़ने लगता है। vastu shastra के अनुसार घर के बाथरूम में नकारात्मक ऊर्जा का अधिक प्रभाव रहता है, लेकिन बाल्टी भरी रखने से सकारात्मक ऊर्जा आती है। नंबर बाईस, अगर थर्मस से बदबू आ रही है तो पानी में नींबू डालकर धोएं। नंबर तेईस, इस्तेमाल की हुई चाय पत्ती को आप पौधों में डालकर खाद की तरह उपयोग कर सकते हो।
नंबर चौबीस, हड्डियाँ मज़बूत बनानी है तो पनीर खाओ। नंबर पच्चीस, यदि दूध की मलाई में एक चम्मच चीनी डालकर फेंटा जाए तो मक्खन ज़्यादा मात्रा में निकलेगा। नंबर छब्बीस, दिमाग की शक्ति बढ़ानी है तो बैंगन खाओ। नंबर सत्ताईस, छोटी सी दिखने वाली लौंग बदल सकती है आपकी किस्मत। अचूक है यह उपाय। यदि आपके घर में आर्थिक संकट बना रहे हैं तो आप सरसों के तेल के दीपक में लौंग डालकर हनुमान जी के समक्ष मंगलवार और शनिवार को जलाएँ। इससे आपके धन संकट दूर होंगे। यदि आपके हर काम में बार बार बाधा आती हो या कोई काम होकर रुक जाता हो तो आप लौंग के इस उपाय को करें। सुबह स्नान कर पूजा करें और भगवान की आरती करते समय दीपक में दो लौंग डाल दें। इसके बाद जैसे जैसे लौंग जलता रहेगा, आपकी बाधाएँ दूर होती रहेंगी। नंबर 28 पकौड़े बनाते समय अगर उसके घोल में एक चुटकी अरारोट और थोड़ा गर्म ऑयल मिला दिया जाए तो पकौड़े अधिक कुरकुरे और टेस्टी बनते हैं। नंबर उनतीस, आँखों की रोशनी बढ़ानी है तो भिंडी खाओ। नंबर तीस, रात को सोते समय दाद पर हल्दी का लेप लगाने से दाद ठीक हो जाती है। हमारी यह वीडियो सामान्य जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर यह नियम अपनाएँ। हमारी यह वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएँ। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।